अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास में आप सबका खैर मकदम है। बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास की जानिब से मैं शहनाज आप सब प्यारे बच्चों के लिए एक प्यारा सा मज़ेदार खूबसूरत वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। इस वीडियो में बहुत सारी नई बातें आपको सीखने मिलेगी। तो फिर चलते हैं एक नया वीडियो हर बार की तरह देखने के लिए और कुछ नई बातें सीखने के लिए।
Municipal Corporation of Greater Mumbai, welcome to MCGM virtual class, Standard 4th, Subject Urdu by Sheikh Shahnaz. जमात चाहरुम, मज़मून उर्दू। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे, अपनी पढ़ाई बड़े ज़ोर और शोर से मुकम्मल कर रहे होंगे। जी हाँ बच्चों, और ये भी उम्मीद है कि MCGM virtual class से बनाए गए वीडियोस की मदद से आप अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर रहे होंगे, फ़ायदा उठा रहे होंगे उन वीडियोस से। तो चलते हैं सबक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। उन्वान सबक नंबर चौदह, Hakim Ajmal Khan. बच्चों, सामने जो तस्वीर आपको नज़र आ रही है वो Hakim Ajmal Khan की है। आज हम इनके मुतालिक जानेंगे। विलादत यानी पैदाइश उनकी हुई है सन अट्ठारह सौ चौंसठ में और वफ़ात यानी उनका इंतकाल हुआ सन उन्नीस सौ सत्ताईस में। बच्चों, उन्होंने मुसलमानों के लिए एक बहुत ही बड़ा अदारा काम किया जहाँ पर लोग तालीम हासिल कर सकें। उस अदारे का नाम है जामिया मिल्लिया इस्लामिया, अलीगढ़ में कायम हुआ। बच्चों, Hakim Ajmal Khan सदर भी रह चुके हैं ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के और इंडियन नेशनल कांग्रेस के।
बच्चों, इन्हें मसीउल मुल्क भी कहा जाता है। मसीउल मुल्क यानी कि मुल्क में सबसे बड़ा हकीम। और उस ज़माने में Hakim Ajmal Khan हिंदुस्तान के सबसे बड़े हकीम माने जाते थे, इसीलिए उन्हें मसीउल मुल्क कहते हैं। बच्चों, आज हम सबक शुरू करने से पहले कलीदी अल्फाज देखेंगे, उन्हें पढ़ेंगे और ज़रूरत पड़े तो उनके कुछ अल्फाज के मायने भी मुख्तसरन देखते हुए जाएंगे। नामी, नामी यानी मशहूर। हकीम, दिल की हरकत बंद होना। बच्चों, आप लोग इसका मतलब इंग्लिश में बहुत अच्छी तरह जानते हैं इसके मायने को। जी हाँ, हार्ट अटैक कहते हैं, दिल की हरकत बंद होना यानी। मुकर्रर, फिक्स, तबीब, अजीज़, दुनिया से उठ जाना यानी इंतकाल हो जाना। महलों में हज़ारों पर जाना, इसके मफहूम को हम आगे देखेंगे। वबाई मर्ज़, आफत, औसान खता होना, पेशानी पर बल ना आना। बच्चों, ये तस्वीर है Hakim Ajmal Khan की। दिल्ली में एक बड़े नामी हकीम थे। हिंदू मुसलमान सब उनकी इज्जत करते थे। इनका नाम अजमल खान था। हकीम साहब सन 1864 में पैदा हुए थे और तिरसठ साल की उम्र में अचानक दिल की हरकत बंद हो जाने से सन 1927 में उस दुनिया से उठ गए। अगर आपको हकीम साहब का थोड़ा सा भी हाल बताया जाए तो पूरी किताब बन जाएगी, इसलिए उनके बारे में सिर्फ दो चार बातें आपको बताते हैं। बच्चों, हकीम साहब की पैदाइश जो है सन 1864 में हुई। तिरसठ साल के थे तब उन्हें हार्ट अटैक यानी अचानक दिल की हरकत बंद हो गई और 1927 में इस दुनिया से उठ गए। यानी इस दुनिया से उठ जाने का मतलब है बच्चों इंतकाल कर जाना। हकीम साहब जो उनके मुतालिक बताया जाए तो एक पूरी किताब बन जाएगी, इसलिए बच्चों उनके बारे में सिर्फ दो चार बातें ही आपको बताते हैं। तो चलते हैं आगे।
एक ज़माने तक लोग हकीम साहब को सिर्फ एक अच्छा हकीम मानते थे। उनके मुकाबले का हिंदुस्तान में कोई हकीम ना था। नवाबों राजाओं से माहाना हज़ारों की रकमें बंधी हुई थीं। उनके दिल्ली से बाहर जाने की रोज़ाना एक हज़ार रुपये फ़ीस मुकर्रर थी। आप समझते होंगे कि इतना बड़ा तबीब सिर्फ अमीरों ही का इलाज करता होगा, गरीबों को इससे क्या फ़ायदा पहुंचता होगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है। बच्चों देखिए, वो नवाबों के साथ बैठे हुए, नवाब के साथ बैठे हुए हैं। हज़ार रुपया, उस वक्त हज़ार रुपये की काफ़ी कीमत थी। तबीब यानी हकीमी को कहते हैं बच्चों। अब ये कहते हैं कि दिल्ली के बाहर जाना होता तो वो हज़ार रुपया फ़ीस लेते थे और वो फ़ीस उनकी मुकर्रर थी, मुकर्रर यानी फ़िक्स थी। अब उनकी ये फ़ीस को देखते हुए ऐसा लगता था कि गरीबों से इनको क्या फ़ायदा पहुंचता होगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है। हकीम साहब जो कुछ कमाते अपने अजीज़ों और गरीबों की मदद और कौमी कामों में खर्च कर देते। दिल्ली में या इसके आसपास किसी गरीब के घर जाते तो इलाज का एक पैसा ना लेते। इस वजह से वो बड़ा तबीब जो राजाओं और नवाबों के महलों में हज़ारों पर जाता, अक्सर टूटी फूटी झोपड़ियों में भी खिदमत करता नज़र आता था। इसके पास से बेशुमार गरीबों को दवाएं मुफ्त मिलती थीं। बच्चों, हकीम साहब जो भी कमाते, जो नवाबों से राजाओं से हज़ार रुपया फ़ीस लेते थे, जो रोज़ाना की उनकी फ़ीस थी, वो जो भी कमाते अपने अजीज़ों और गरीबों की मदद करते। यही नहीं बल्कि कौमी कामों में भी खर्च करते थे। अपने आसपास के गरीब घर के जाते तो इलाज का एक पैसा उनसे नहीं लेते। जो राजा और नवाबों के महलों में हज़ारों पर जाता, महलों में हज़ारों पर जाता, यह आपने कलीदी अल्फाज में देखा है। बच्चों, नवाब और राजा महलों में रहते थे तो वहाँ पर उनकी फ़ीस, वही बात आ जाती है कि वो राजा नवाबों की फ़ीस हज़ार रुपया उनके लिए फ़िक्स थी। यही नहीं बल्कि अक्सर टूटी फूटी झोपड़ियों में भी वो खिदमत करता नज़र आता। वो राजाओं महाराजाओं नवाबों के घर ही नहीं जाते थे, महलों में नहीं जाते, बल्कि अक्सर टूटी फूटी झोपड़ियों में भी खिदमत करते वो नज़र आते थे। और उसके पास से बेशुमार गरीबों को मुफ्त भी दवाएं देते थे वो अपने पास से।
जाड़ा, गर्मी, बरसात, हर मौसम में सुबह ठीक छः बजे हकीम साहब घर से निकल आते और बहुत से मरीज़ों को देखते। कभी-कभी इनके गैर ज़रूरी बातें भी सुनते, मगर पेशानी पर बल ना लाते। उनके इस आम दरबार में छोटे बड़े का फ़र्क ना था। अमीर हो कि गरीब, सबको बारी बारी देखते। बच्चों, जाड़ा, गर्मी, बरसात, साल के तीन मौसम होते हैं। ये तीन मौसमों के बारे में वो कहते कोई भी मौसम हो, जाड़ा हो, गर्मी हो, बरसात हो, उनका ये उसूल था कि हर मौसम में वो सुबह ठीक छः बजे अपने घर से निकलते और मरीज़ों को देखते। यही नहीं बल्कि मरीज़ों की गैर ज़रूरी बातें भी सुन लेते, मगर पेशानी पर बल ना लाते, बल्कि उनकी गैर ज़रूरी बातें जो उनको नहीं सुनना होती फिर भी वो उनकी बातें सुनते, मगर पेशानी पर बल ना लाते। पेशानी पर बल ना लाना मतलब बुरा ना मानते। उनके इस आम दरबार में, यानी उनके क्लिनिक पर आम दरबार में छोटे बड़े का फ़र्क नहीं था। उनके पास अमीर हो या गरीब, वो सबको एक जैसा ही इलाज करते, उनके साथ एक जैसा ही सलूक करते। ये नहीं कि ये अमीर है तो इनसे बहुत अच्छे से बात की जाए, ये गरीब है तो इनको झिड़क दिया जाए, बल्कि अमीर हो या गरीब, सबको बारी बारी देखते थे। हकीम साहब बड़ी समझबूझ के आदमी थे। उन्होंने मुल्क की सियासत में भी हिस्सा लिया था। वो शुरू ही से चोटी के लीडरों में गिने जाने लगे थे। सियासी कामों के साथ हकीम साहब समाज कामों में भी खूब हिस्सा लेते थे। औरतों की तालीम के वो बड़े हामी थे और हमेशा हिंदुओं और मुसलमानों में इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए कोशिश करते रहे। सन 1919 में जलियांवाला बाग के मुकाम पर अंग्रेज़ों ने बहुत से हिंदुस्तानी को कत्ल कर दिया था। Hakim Ajmal Khan ने हिंदुओं और मुसलमानों के इस कत्लेआम के ख़िलाफ़ एहतजाज किया। बच्चों, हकीम साहब बहुत ही समझदार इंसान थे, बड़ी ही समझबूझ के आदमी थे, हर काम बड़ी ही समझबूझ के साथ करते हैं। उन्होंने मुल्क की सियासत में भी हिस्सा लिया था। वो सियासी कामों के साथ साथ समाजी कामों में भी बहुत हिस्सा लेते थे। औरतों की तालीम के वो बड़े हामी थे, यानी वो चाहते थे कि औरतें भी तालीम हासिल करें। वो हमेशा हिंदुओं मुसलमानों में इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए कोशिश करते रहे।
Hakim Ajmal Khan हमेशा हिंदू और मुसलमानों में इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा रहे, इत्तेफाक रहे, एक दूसरे के साथ मिल के रहे, भाईचारे के साथ रहे, ये हमेशा उनकी कोशिश रही है। बच्चों, 1919 में जलियांवाला बाग के मकाम पर अंग्रेज़ों ने बहुत से हिंदुस्तानी को कत्ल कर दिया था। जलियांवाला बाग, बच्चों नीचे एक तस्वीर नज़र आ रही होगी, आप उन तस्वीर में देखेंगे तो पता चलेगा। देखिए कैसे अंग्रेज़ यहाँ पर हिंदुस्तानियों पर गोलियाँ चला रहे हैं। बच्चों, पुरअमन तरीके से एहतजाज किया जा रहा था, फिर भी अंग्रेज़ों ने उन पर गोलियाँ दागी। Hakim Ajmal Khan ने हिंदू और मुसलमानों के इस कत्लेआम के ख़िलाफ़ एहतजाज किया, आवाज़ उठाई। बच्चों, इनमें सिर्फ मुसलमान ही नहीं थे, शहीद होने वालों में, ज़ख्मी होने वालों में हिंदू और मुसलमान दोनों ही शामिल थे। तो इस कत्ले आम के ख़िलाफ़ Hakim Ajmal Khan ने आवाज़ उठाई। हकीम साहब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सदर थे। उन्हें इंडियन नेशनल कांग्रेस का भी सदर बनाया। वो सोच समझकर सियासत के मैदान में आए थे, इसलिए उन्होंने बड़ी बेजिगरी से काम किया और आखिर दम तक मुल्क को आज़ाद कराने के लिए सियासत के मैदान में जमे रहे। बच्चों देखिए, यहाँ पर तस्वीरें दी गई है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और नेशनल कांग्रेस के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के। हकीम साहब लोगों की खिदमत ही को सबसे बड़ा काम समझते और खिदमत के मौके को कभी हाथ से ना जाने देते। एक मरतबा दिल्ली में कोई वबाई मर्ज़ फैला। इस मर्ज़ में ख़ानदान के ख़ानदान साफ़ हो गए। घर घर मातम था, कोई किसी की खबर लेने वाला ना था। दिल्ली पर ऐसी आफत आई कि अच्छे अच्छों के औसान ख़ता हो गए। ऐसे नाजुक वक्त में भी हकीम साहब लॉरियों में दवाइयाँ बांटते फिरते थे। उनको अपनी जान की कुछ परवाह ना थी। बच्चों, आप लोग देख रहे हैं नीचे मरीज़ है, दवाखाने का की तस्वीर दिखाई दे रही है, मरीज़ों का इलाज हो रहा है।
हकीम साहब जो थे लोगों की खिदमत को ही अपना सबसे बड़ा काम समझते थे और खिदमत के मौके को कभी भी अपने हाथ से ना जाने देते। एक मर्तबा दिल्ली में कोई वबाई मर्ज़ फैला। वबाई मर्ज़ बच्चों एक ही वक्त में कई लोगों को वो मर्ज़ हो जाता है। उस वक्त ये वबाई मर्ज़ ऐसा फैला कि इस मर्ज़ में ख़ानदान के ख़ानदान साफ़ हो गए। ख़ानदान के ख़ानदान साफ़ हो गए यानी कि वो मर्ज़ से ख़ानदान पूरा ख़ानदान ख़त्म हो गया, उस मर्ज़ से मारे गए। घर घर मातम था। घर घर मातम यानी ज़्यादातर घरों में घर घर मातम यानी घर घर में कोई ना कोई उस मर्ज़ से मुब्तला था और इंतकाल कर गया था। तो जहाँ अपने इंतकाल कर जाते हैं तो तकलीफ़ होती है, तो इसीलिए कहा जाता है कि घर घर मातम था। कोई किसी की खबर लेने वाला ना था, यानी कोई भी किसी की खबर नहीं लेता, सब अपने में लगे हुए थे क्योंकि हर एक इस मर्ज़ से जूझ रहा था। दिल्ली पर ऐसी आफत आई कि अच्छे अच्छों के औसान ख़ता हो गए। यानी ये दिल्ली पर वबाई मर्ज़ एक आफत की तरह आया जहाँ पर अच्छे अच्छों के औसान ख़ता हो गए। अच्छे अच्छों के औसान ख़ता हो गए, इसका मतलब यह है बच्चों, औसान ख़ता होना घबरा जाना, यानी सब के सब घबरा गए थे इस बीमारी से, इस वबाई मर्ज़ से। ऐसे नाजुक में भी हकीम साहब लॉरियों में दवाइयाँ बांटते फिरते थे। सोचिए कि उन्हें अपनी ज़िंदगी कोई परवाह ना थी, ऐसे वबाई मर्ज़ में भी वो लॉरियाँ भर के दवाइयाँ बांटते फिरते। उन्होंने दिल्ली का यूनानी और आयुर्वेदिक तिब्बी कॉलेज कायम किया और इसे खूब तरक्की दी। इस कॉलेज को अपना दवाखाना दे डाला जिसका सालाना मुनाफा लाखों रुपए था। मुसलमानों की जदीद तालीम के लिए अलीगढ़ में जामिया मिलिया इस्लामिया की बुनियाद डाली गई। बाद में ये इदारा दिल्ली में मुंतकिल कर दिया गया। हकीम साहब इसके पहले वाइस चेयरमैन मुकर्रर किए गए। आखिरी ज़माने में वो अपना ज़्यादा वक्त जामिया मिलिया के कामों में लगाते थे। बच्चों, ये जामिया मिलिया इस्लामिया अलीगढ़ में कायम किया गया था, बाद में ये दिल्ली में मुंतकिल किया गया इस ब्रांच को। हकीम साहब ने दिल्ली का यूनानी आयुर्वेदिक तिब्बी कॉलेज कायम किया था, उसे खूब तरक्की भी दी।
बल्कि इस कॉलेज को अपना दवाखाना भी दे दिया था, जिसका सालाना मुनाफा लाखों रुपए था। सालाना मुनाफा यानी साल का मुनाफा, फ़ायदा जो है लाखों रुपए में था उस वक्त। लेकिन बच्चों, हकीम साहब जो चाहते हैं थे लोगों की खिदमत करना, लोगों की भलाई के बारे में सोचना, उन्होंने मुसलमानों की जदीद तालीम यानी नई तालीम के लिए अलीगढ़ में जामिया मिलिया इस्लामिया की बुनियाद डाल दी। यहाँ पर अलीगढ़ में अदारा कायम किया गया, लेकिन बाद में उसे मुंतकिल दिल्ली में कर दिया गया। हकीकत हकीम साहब इसके पहले वाइस चेयरमैन मुकर्रर किए गए। इससे उनको बहुत सी उम्मीदें थीं। आगे चलकर उनकी उम्मीदें पूरी हुई और आज जामिया मिलिया इस्लामिया मुसलमानों का एक बड़ा अदारा बन गया। ऐसे लोग रोज़ रोज़ पैदा नहीं होते। आज हकीम साहब नहीं हैं, उनकी याद लोगों के दिलों में ज़िंदा है। बच्चों, अब हम सबक के अल्फाज मानी देखते हैं। नामी, उसके मानी है मशहूर। दुनिया से उठ जाना यानी इंतकाल हो जाना। तबीब, हकीम। अजीज़ दोस्त को कहते हैं। महलों में हज़ारों पर जाना, अमीरों के इलाज पर हज़ारों रुपए लेना, यानी नवाब साहब और राजाओं के यहाँ जब Hakim Ajmal Khan जाते तो उनके इलाज पर वो हज़ार हज़ारों रुपए लेते। वैसे भी उनकी फ़ीस हज़ार रुपया मुकर्रर थी। वबाई मर्ज़, ऐसी बीमारी जो एक साथ बहुत से लोगों को हो जाती है, जो सबक में हमने समझा है। आफत यानी मुसीबत। औसान खता होना, घबरा जाना। पेशानी पर बल ना आना यानी बुरा ना मानना। एक जुमले में जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक, अजमल खान किस वजह से मशहूर थे? जवाब है, अजमल खान एक अच्छे हकीम होने की वजह से मशहूर थे।
Hakim Ajmal Khan राजाओं और नवाबों से कितनी फ़ीस लेते थे? जवाब, Hakim Ajmal Khan राजाओं और नवाबों से माहाना हज़ारों रुपए फ़ीस लेते थे। सवाल नंबर तीन, हकीम साहब जो कुछ कमाते वो कहाँ खर्च करते थे? इसका जवाब है बच्चों, हकीम साहब जो कुछ कमाते वो अपने अजीज़ों और गरीबों की मदद और कौमी कामों में खर्च करते थे। सवाल नंबर चार है, हकीम साहब अपना ज़्यादा वक्त किन कामों में लगाते थे? जवाब है, हकीम साहब अपना ज़्यादा वक्त जामिया मिल्लिया इस्लामिया के कामों में लगाते थे। सबक की मदद से खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से पुर कीजिए। एक, दिल्ली में एक बड़े खाली जगह हकीम थे। तो बच्चों खाली जगह पर आएगा नामी। फिर देखते हैं नंबर एक, दिल्ली में एक बड़े नामी हकीम थे। दूसरी खानापुरी, उन्होंने मुल्क की सियासत में भी खाली जगह हिस्सा लिया था। इस खाली जगह में आएगा अमली। फिर से पढ़ते हैं, उन्होंने मुल्क की सियासत में भी अमली हिस्सा लिया। तीन, औरतों की तालीम के वो बड़े खाली जगह थे। हामी। औरतों की तालीम के वो बड़े हामी थे। चार, एक मर्तबा दिल्ली में कोई खाली जगह मर्ज़ फैला। खाली जगह में आएगा वबाई मर्ज़। वबाई। एक मर्तबा दिल्ली में कोई वबाई मर्ज़ फैला।
तो बच्चों, हमारा सबक यहीं ख़त्म होता है। फिर मिलेंगे अगले सेशन में।
उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चों को ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और बहुत सारी नई मालूमात भी मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर नया वीडियो आप तक पहुंचे और आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा सकें। तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।